नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है एक और नई वीडियो में, जो कि आप सभी के चैनल एक ही लक्ष्य पर मैं लेकर आया हूं। दोस्तों ये वीडियो आप सभी के लिए बहुत ही ज़रूरी है क्योंकि इसके अंदर आपके लिए जॉब का नया जो है Notification आ चुका है सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया की तरफ से। यानी कि आपके सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया के अंदर 5000 पोस्ट पर जो है जॉब निकले हैं, यानी कि आप 5000 ऐसे पोस्ट होंगे जिसके अंदर आप अप्लाई कर सकेंगे अपने सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया के अंदर। ये आपका जो है 20th March 2023 के अंदर जो है Notification आया है, यानी कि अभी ही थोड़ी देर पहले कुछ आवर्स बिफोर ये जो है आपका Notification आया है। इस Notification में जो भी कुछ आया है वो सारा कुछ जो है इस वीडियो में डिस्कस होगा, A to Z जो भी Notification के अंदर है, कौन इसके लिए अप्लाई कर सकता है, क्या eligibility रहेगी, क्या qualification चाहिए होगी आपकी, age limit की बात करने वाला हूँ कि कितनी से कितनी एज के बीच में अगर कोई कैंडिडेट है तो वो अप्लाई कर सकता है, मेल फीमेल क्या दोनों के लिए ये रहेगी, कास्ट के हिसाब से फॉर्म में कोई छूट रहेगी नहीं रहेगी। जैसे आप जानते हैं कि Form Fees जब आप पेमेंट करते हैं अपने एप्लीकेशन फॉर्म की फ़ीस को, तो उसमें जो है आपको क्या कोई छूट मिलेगी यहाँ या नहीं मिलेगी, वो सारा कुछ भी डिस्कस होगा। मेनली ये जो एग्ज़ाम इसके लिए आपको एक एग्ज़ाम देना होगा, उसके बाद ही आपका जो है यहाँ पे जॉब के लिए सिलेक्शन होगा, उसके बिना ये चीज़ नहीं होने वाली। तो जॉब उसको जो एग्ज़ाम होगा उसका syllabus, उसका पैटर्न, मार्किंग स्कीम, सारा कुछ जो है इसी वीडियो में डिस्कस होगा। देखिए ये गवर्नमेंट जॉब रहेगी आपकी, जैसा कि आप नाम से ही देख रहे हैं सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया है, यानी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के अंडर ही ये जो है आपकी जॉब रहेगी। 5000 पोस्ट पर टोटल जॉब है। ये जो Notification है ये ऑफिशियल वेबसाइट पर आ चुका है, जैसे कि आपको दिख रहा है स्क्रीन में। मैंने जो है अभी जो ये वेबसाइट खोली हुई है, ये सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया की वेबसाइट खोली हुई है। इसी के ऊपर आपको अभी जो आपके लेटेस्ट Notification के ऑप्शन के अंदर आपको ये चीज़ देखने को मिल जाएगी। अब देखिए मैं आपके साथ वो Notification जो है वो अब आपको स्क्रीन पर दिख रहा होगा, वो मैंने खोल लिया है। इसमें आपको दिख रहा होगा human capital management department recruitment and promotion division, इसके अंदर जो है आपकी जॉब है engagement of apprentices under apprentices act 1961 for year 23-24, यानी कि ये जो आपका 23-24 एकेडमिक रहेगा, मतलब ये वाला जो ईयर रहेगा आपका, इस ईयर के अंदर ये जो आपका वैकेंसी के ऊपर जॉब है। टेंटेटिव वैकेंसी है यहाँ पे, मतलब कि अभी कुछ ज़्यादा कम भी वैकेंसी में हो सकता है, लेकिन अगर होगा तो वही कुछ 50-100 आगे पीछे हो सकता है, या फिर जो भी कुछ अगर मेजर चेंज जो भी आएगा वो अपडेट आपको करा जाएगा। लेकिन अभी के लिए आपका यह है कि 5000 जो है टोटल पोस्ट पर यहाँ पे जॉब रहेगी आपकी। Opening date of online registration आपका 20 March 2023 से लेकर क्लोजिंग डेट इसकी बता दूं आपको तो 3 April, यानी कि आपको सिर्फ 2 वीक यानी कि 2 हफ्ते का समय मिल रहा है। समय बहुत कम है। ऐसे में क्या होता है कि Notification आके भी चला जाता है, पता नहीं लगता है, बट लेकिन जॉब यहाँ पे बहुत ज़्यादा है, वैकेंसी बहुत ज़्यादा है, तो इसमें आपको अप्लाई ज़रूर करना चाहिए।
अब देखिए मैं आपको एक चीज़ बता दूं, डेट ऑफ ऑनलाइन एग्जामिनेशन, इसकी जो एग्जामिनेशन की डेट रहेगी वो सेकेंड वीक ऑफ अप्रैल में ही रहेगा। मतलब कि आपका एप्लीकेशन फॉर्म विंडो जैसे ही क्लोज होगा उसके नेक्स्ट वीक में ही आपका इसके लिए जो एग्जाम है वो हो जाएगा। ये ऑनलाइन कंप्यूटर बेस्ड एग्जाम रहेगा आपका। अब देखिए सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया के अंदर leading public sector bank invites application from candidates for engagement of apprentices under Apprentices Act 1961 and as per apprenticeship policy of the bank. Selected candidates will be engaged in branches offices in the respective districts at the discretion of the bank. Details of the vacancy category wise, region wise are as follows. देखिए यहाँ पे कुछ टेबल इन्होंने दिया हुआ है notification के अंदर, जिसमें इन्होंने बताया है कि category wise और साथ में रीजन वाइज आपको बताया हुआ है ये Job के बारे में।
Okay, so after that is it clear? The not
देखिए हम अगर location की बात करें तो आपका जैसे स्टेट Gujarat, Gujarat के अंदर आपका Vadodara reason के अंदर Rajkot region, Surat region, Ahmedabad region और गांधीनगर रीजन और आपका कहा जाता है जामनगर रीजन।
the problem. The minus sign in place. Okay, before placing, I need to check the next number also. In the top you have the same priority. In this case,
ये अलग अलग रीजन है। ये गुजरात स्टेट की बात करूँ तो गुजरात के अंदर आपके यहाँ पे 6 रीजन है, उसके अंदर अलग अलग जगह पे जो है यहाँ पे post है।
because plus and minus both have the same priority of F is the operator.
आपके Vadodara reason के अंदर जो है 52 post पर vacancy है। Same Rajkot reason में आपके 63 पोस्ट पर और सूरत रीजन में 58 पर। इस तरीके से आप पूरा टेबल देख लेंगे। टोटल अगर गुजरात में बात करूं तो 342 जो है total post रहेंगे आपके जॉब के लिए।
So the final
अब देखिए यहाँ पे category wise भी बताया हुआ है। एससी में आपके यहाँ पे वडोदरा रीजन के अंदर 3 पोस्ट पे है। एसटी में एसटी कैटेगरी वालों के लिए वडोदरा रीजन में गुजरात के अंदर 8 पोस्ट है, ओबीसी में 15 है, ईडब्ल्यूएस में 5 है, जनरल में 21 है। इस तरीके से 52 जो है वडोदरा रीजन से गुजरात में पोस्ट हो जाएंगे आपके। आउट ऑफ which PWBD आपका हो जाता है person with benchmark disability. उसके अंदर आपका उसके अंदर भी 4 कैटेगरी में होते हैं कैंडिडेट्स, जैसे कि HI, OC, VI और ID। ये आप देख लेंगे, इसी के अंदर आपको पता लग जाएगा। और हालांकि कैंडिडेट को पता होता है कि वो किस कैटेगरी में आ रहा है तो उस हिसाब से वो अपना देख लेगा। तो टोटल इसके लिए भी 4 जो है PWD candidate के लिए वैकेंसी रहेंगे वडोदरा रीजन से। इस तरीके से आपका जो है गुजरात के अंदर टोटल अगर बात करूँ तो यहाँ पे आपकी 342 आपका जो है PWD वालों को हटा के और 13 जो है PWD वालों को इंक्लूड करके जो है यहाँ पे हो जाएंगे। सेम अब Dadra and Nagar Haveli and Daman and Diu, इस स्टेट की बात करूँ तो इसमें आपका जामनगर रीजन से आप देख सकते हैं यहाँ इसमें एक भी आपकी वैकेंसी नहीं है। मतलब अगर आप Dadra and Nagar Haveli and Dadra and Daman and Diu अगर इस स्टेट से अप्लाई कर रहे हैं तो इसके लिए आप अप्लाई नहीं कर पाएंगे क्योंकि आपके वहाँ पे कोई भी इसके लिए वैकेंसी इसके अंदर नहीं है। सेम इसी तरीके से आपका सूरत रीजन की बात कर लूँ तो सूरत रीजन में आपके लिए यहाँ पे 2 रहेंगे, एक दो रहेगा आपका जनरल के लिए और 2 यहाँ पे रहेंगे आपके, वही जनरल वालों के लिए 2 जो है वो ग्रैंड टोटल में 2 हो जाएगा। इसी तरीके से मध्य प्रदेश वालों में भी आप देख सकते हैं यहाँ पे, और यहाँ पे छत्तीसगढ़ में भी आपका रायपुर रीजन और अंबिकापुर रीजन, इसके अंदर आप देख सकते हैं यहाँ पे छत्तीसगढ़ के अंदर 55 जो है, 55 और 13 और 8, 8 OBC में, ST के अंदर 42 और SC के अंदर 16, इस तरीके से आपका 134 टोटल जो है छत्तीसगढ़ के अंदर जो है वैकेंसी हो जाएंगी। इसी तरीके से छत्तीस और चंडीगढ़, हरियाणा, पंजाब, इस तरीके से आप हर स्टेट का यहाँ पे देख सकते हैं वैकेंसी। टोटल अगर बात करूँ मैं यहाँ पे तो तेलंगाना, आंध्र प्रदेश, उड़ीसा, वेस्ट बंगाल, इस तरीके से पूरा टेबल आपको देखने को मिल जाएगा। मेनली यहाँ पे अगर टोटल ग्रैंड टोटल की बात करूँ यहाँ पे तो आप इस तरीके से जब नीचे करेंगे तो आपको दिख जाएगा कि 5000 यहाँ पे टोटल वैकेंसी है, सारे कुछ इंक्लूड करके PWD, PWBD, EWS, SC, ST और आपका OBC और जो भी आपकी कैटेगरी है सारे मिला के जो है यहाँ पे 5000 जो है टोटल वैकेंसी होंगे। अब देखिए eligibility क्राइटेरिया की बात कर लूँ मैं यहाँ पे, तो ये eligibility आपका एज के हिसाब से जो है वो 31 मार्च 2023 तक आपकी एज देखी जाएगी, उस हिसाब से age limit देखी जाएगी। यहाँ पे candidate must be either citizen of India, या तो वो इंडिया का होना चाहिए, नेपाल, भूटान, या फिर अगर वो तिब्बतन जैसे जगहों से है अगर, तो who came over India before 1 January 1962, यानी कि वो 1962 के 1 जनवरी से अगर पहले का आ रखा है, अगर इन जगहों से इंडिया के अंदर परमानेंटली शिफ्ट हो गया है तो भी वो जो है इसके लिए अप्लाई कर पाएगा। सपोज मानिए आपके दादा परदादा, यानी कि आपके जो बिफोर जो आपके पहले की जनरेशन रही होगी आपके फैमिली के अंदर, वो अगर 1962 के 1 जनवरी से पहले अगर इंडिया में परमानेंटली शिफ्ट हो गए हैं तो उनके जो आपके कैंडिडेट होंगे तो वो इसके लिए अप्लाई कर पाएंगे। A person of Indian origin who has migrated from Pakistan, Burma, Sri Lanka, East African country of Kenya, Uganda, the United Republic of Tanzania or formerly Vietnam with the intention of permanently settling in India, मतलब कि वो जो है ये लोग भी अगर सेटल हो गए इंडिया में परमानेंटली तो ये भी अप्लाई कर सकते हैं इसके लिए। अब देखिए एज की बात बताऊं तो minimum 20 year and maximum 28 year as on cut off date. However relaxation in upper age limit for categories like SC, ST, OBC, PWBD etcetera as government of India guidelines in applicable mention in point 3A। आगे चल के हमारा एक पॉइंट 3 आएगा, उसका जो ए पॉइंट होगा उसके अंदर इनके लिए लिखा हुआ है कि कितनी age limit के लिए इनको मतलब कितना रिलैक्सेशन एज में रहेगा। मेनली यहाँ पे आपकी 20 कम से कम आपकी एज रहनी चाहिए, 28 आपकी मैक्सिमम एज हो सकती है। ये age limit की बात हो गई हमारी। अब हम qualification में बात कर ले तो ग्रेजुएट डिग्री in any discipline from a recognized university or any equivalent qualification recognized as such by the central government। यहाँ पे बोला गया आपको अगर आपके पास किसी भी कोर्स के अंदर डिग्री है आपके किसी भी कॉलेज यूनिवर्सिटी से इंडिया के अंदर, तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। qualification की बात होगी। अब मैं बात कर लेता हूँ फिजिकल फिटनेस में, तो engagement of apprentices will be subject to his her being declared medically fit as per the requirement of the bank। तो ये बैंक की रिक्वायरमेंट के हिसाब से आपका फिजिकल फिटनेस देखा जाएगा। registration के लिए आपको देखिए फॉर्म फिल में क्या करना पड़ेगा, पहले आपको registration करना पड़ेगा, जिसके लिए आपको अपने मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी जो कि वैलिड होना चाहिए इसकी ज़रूरत पड़ेगी। नंबर ऑफ वैकेंसी आपको बता दिया है 5000 रहेंगे। ट्रेनिंग आवर्स की बात आप बता दूँ आपको, तो apprentice shall be impacted on job training as applicable to the clerical staff. Other conditions आप देख सकते हैं टेबल के अंदर सारे लिखे हुए हैं। सिलेक्शन प्रोसेस यहाँ पे आपका वही मैंने आपको बता दिया है। पहले आपको ऑनलाइन Written Exam देना है, ऑब्जेक्टिव टाइप एग्जाम होगा। The online written examination will consist of 5 parts. एक आपका quantitative, general English, reasoning and aptitude and computer knowledge. Second आपका रहेगा 5 पार्ट जो है इसमें, सेकंड पार्ट आपका basic retail liability products, basic retail asset products, basic investment products, basic insurance products. ये आपका जो है आपका syllabus रहेगा आपके एग्जाम के अंदर। Written examination है ये आपका। The duration of exam will be published along with the call letters, मतलब जो ड्यूरेशन है आपकी एग्जाम की वो आपको बताई जाएगी बाद में, या इन्होंने बता दिया है। Candidates up to 4 times of vacancies will be called for the interview for checking their suitability for the post. It will be at the discretion of the bank to conduct the interview or dispense with it. Merit list will be drawn, merit list drawn district wise and category wise. Merit list आपकी डिस्ट्रिक्ट और category वाइज अलग अलग आएगी, आप उस तरीके से देख पाएंगे सारा कुछ इसके अंदर। आप अब एक और चीज़ बताऊं तो आपको यहाँ पे लोकल लैंग्वेज प्रूफ के अकॉर्डिंग अगर तो the candidate should be proficient in local language. Candidate will be required to produce certificate of 8th, 10th or 12th of or graduate level having studied local language as of his her subject. अगर किसी कैंडिडेट ने अपनी लोकल लैंग्वेज में भी कुछ पढ़ा था अपने 10th में, 12th में या फिर 8th class में, तो वो भी उसको यहाँ पे शो करना पड़ेगा। Bank reserve the right to conduct any other test और follow any other selection criteria as its discretion. अब देखिए रिजर्वेशन की मैंने पहले ही बताया था आपको, एज रिजर्वेशन में आगे हम डिस्कस करने वाले हैं इसी नोटिस के अंदर कि कितना किसको रिलैक्सेशन यहाँ पर मिलेगा।
अब यहाँ पे आपके बता देता हूँ आपको कितना जो है यहाँ पे आपको जो है पे स्केल, मतलब कितना जो है यहाँ पे आपको सैलरी मिलेगा आपको काम करने के लिए। आपको ये बात पता होनी चाहिए कि ये आपकी ट्रेनिंग का काम है, यहाँ कोई परमानेंट जॉब नहीं है एक्चुअल में। रूरल सेमी अर्बन ब्रांचेस, यानी कि ऐसी ब्रांचेस जो आपके ग्रामीण क्षेत्रों में आ रही हैं या फिर ऐसे ऐसे जगहों पे आ रही है जो कि पूरी तरीके से शहरी क्षेत्र नहीं है, सेमी अर्बन ब्रांचेज में ऐसे में आ रहे हैं, तो यहाँ पे आपको 10,000 रुपये मिलेंगे। यहाँ पे सेम इसी तरीके से अर्बन ब्रांचेज में आपको 12,000, मेट्रो जैसे ब्रांचेज जो मेट्रो जैसे एरिया होंगे वहाँ पर आपको जो है 15,000 जो है यहाँ पे आपको पैसे मिलेंगे। Training condition, over time, leave, holiday. अब देखिए यहाँ पे हॉलीडे और इन सब के बारे में भी लिखा हुआ है। यहाँ पे जो आप काम करने वाले हैं, such holidays as are observed in the bank, bank में देखा जाएगा आपके काम को, आप कितना काम को लेके सीरियस है उस तरीके से आपको हॉलीडे मिलेंगे। Shall be entitled to one casual leave on completion of 1 month of apprenticeship. No other type of leave is applicable for the apprentices. मतलब आपको बोला जा रहा है कि आपको एक जो है कैजुअल लीव मिल जाएगी पूरे मंथ के अंदर, मतलब पूरे महीने के अंदर एक छुट्टी आप ले सकते हैं अगर अपनी मर्जी से लेते हैं। उसके अलावा जो है आप यहाँ पे नहीं ले सकते, जैसा कि यहाँ पे बोला गया है। Apprentice can avail only 4 casual leave at a time. एक समय पर 4 लगातार जो है छुट्टी ले सकता है कोई भी। If any will automatically get exhausted on termination completion of contract. मतलब आपको बोला जा रहा है कि ऐसे में जो है आपको निकाला भी जा सकता है अगर आप ज़्यादा छुट्टियां ले लेते हैं, वो सारी बात यहाँ पे लिखी हुई है। The daily hours of training will be as applicable to the clerical staff of the bank. No apprentices shall be allowed for over time. यहाँ पे किसी को भी ओवर टाइम करने के लिए नहीं बोला जाएगा कि आप ज़्यादा काम कीजिए, जितना आपको बोला जाएगा उतना यहाँ पे आपको काम करना पड़ेगा, जो आपका काम करने के घंटे यानी कि आवर्स रहेंगे। अब रिलैक्सेशन age limit में बता दूं मैं आपको, अगर आप SC ST category से यानी आप स्केड्यूल कास्ट और स्केड्यूल ट्राइब से आते हैं तो आपको 5 साल एक्स्ट्रा यहाँ पे मिल जाएंगे एज के अंदर। मतलब जैसे मैंने आपको पहले ऊपर एज बताया था कि age limit मैक्सिमम आपको जो बताई गई थी उसमें आप 5 साल और एक्स्ट्रा जोड़ सकते हैं अगर आप इस कैटेगरी में आते हैं। अगर आप OBC के अंदर NCL यानी नॉन क्रीमी लेयर, अगर आपकी एनुअल इनकम पूरे साल के अंदर आपके पास अगर पूरे फैमिली में हर किसी की, आपके माता पिता या जो जितने भी लोग कमाते हैं फैमिली के अंदर सबकी मिला के अगर 8 लाख से भी कम है सैलरी तो आप नॉन क्रीमी लेयर OBC में आएंगे। और नॉन क्रीमी लेयर में तो आ ही जाएंगे आप, OBC में अगर आप हैं तो यहाँ पे आपको 3 साल का जो है एक्स्ट्रा जो है रिलैक्सेशन एज के अंदर मिल जाएगा। सेम इसी तरीके से PWBD candidate को 10 साल का रिलैक्सेशन है। इस तरीके से आप हर एक तरीके से अपना रिलैक्सेशन जो है वो यहाँ पर देख सकते हैं।
अब हम एप्लीकेशन फॉर्म की फ़ीस की बात कर लेते हैं। तो यहाँ पे आपको जो है PWBD candidate को जो है यहाँ पे 400 रुपीज़ एप्लीकेशन फ़ीस देनी पड़ेगी और प्लस GST extra रहेगा। इसी तरीके से SC ST और All Women's candidate, और वुमेंस कैंडिडेट के लिए यहाँ पे एक जो है एक्स्ट्रा बेनिफिट है, वो ये कि अगर वो किसी भी कैटेगरी से हैं उनको 600 रुपीज़ ही देने हैं, चाहे वो कोई सी भी कैटेगरी हो। उसके अलावा आपके SC ST और PWBD candidate को छोड़ के जितने भी मेल कैंडिडेट हैं और बाकी जो भी कैटेगरी वाले कैंडिडेट हैं उनको 800 रुपीज़ जो है वो देने हैं। ये आपके एप्लीकेशन फॉर्म की फ़ीस रहेगी। अप्लाई कैसे करना है मैंने आपको बता दिया, इस डेट के बीच में आपको अप्लाई करना होगा। 3 April last date है इसकी। और इसके अंदर एक और चीज़ मैंने आपको बता दी है, पहले आपको registration के लिए mobile number, email ID valid चाहिए होगा, जिससे कि आपको जो है बाद में कभी एग्जामिनेशन से रिलेटेड या फिर आपके सिलेक्शन से रिलेटेड कोई भी नोटिफिकेशन हो तो वो आपको उसके ऊपर जो है वो भेजा जा सके। Appearing for interview, all candidate who meet the qualifying cutoff marks will be receive invitation from BFSISSC to appear for interview at nearest Central Bank of India's regional office along with their original documents as specified in the invitation letter। जैसे कि यहाँ पे आपको बताया जा रहा है कि अगर आप जो है जो Written Exam होगा इनका, वो अगर आपने पांचों पार्ट जो है सारे मिला के जो आपकी कट ऑफ आएगी बाद में, उसको अगर आपने उसके हिसाब से पास कर लिया है तो आपको जो है यहाँ पे BFSISSC की तरफ से जो है आपको इंटरव्यू कॉल आएगा, इन्विटेशन आएगा, आपके ईमेल आईडी पे, मोबाइल नंबर पे आ जाएगा जो भी आपने रजिस्टर कर रखा होगा। उससे फिर जो है आपको जाना है, अपना इंटरव्यू देना है। जो भी आपके पास का रीजनल ऑफिस होगा central bank of India का, वहाँ पर जाके आपको जो है अपने डॉक्यूमेंट वेरीफाई कराने हैं जो भी आपने अप्लाई के टाइम पे लगाए थे। साथ में आपको बताया भी जाएगा ईमेल के जरिए कि आपको क्या क्या जो है डॉक्यूमेंट लेकर वहाँ पे जाने हैं। फाइनल रिजल्ट जो है आपका आएगा कब, वो अभी कुछ ऐसा नहीं बताया जा रहा है, लेकिन आपको ईमेल करके बताया जाता है कि आपका रिजल्ट आ गया है, आप देख लीजिए। इस तरीके से आपको वो पहले एक ईमेल करा जाता है। सेम अब मैं बता दूँ list of region wise district, region wise district की बात करूँ यहाँ पे, तो यहाँ पे अहमदाबाद रीजन के अंदर आपके अहमदाबाद, खेड़ा और ये आपके दो हो जाते हैं रीजन अहमदाबाद गुजरात के अंदर। सेम इसी तरीके से आप और देख सकते हैं यहाँ पे राजकोट, सूरत और भोपाल, और यहाँ पे और भी स्टेट के आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएंगे रीजन और साथ में उनके डिस्ट्रिक्ट के नाम। तो इनमें आपकी जॉब लग सकती है। ये जो आपके हैं ये आपके ऑफिस हैं, जैसे कि आपको लिखा हुआ है, ये यहाँ पे आपका रीजन का नाम हो गया, यहाँ पे उनके यही ऑफिस रहेंगे। यहाँ पे आपको बुलाया जा सकता है किसी भी जगह पे आपके पास वाले रीजनल ऑफिस में, और सेम इसी में आपकी जो है वो जॉब जो है वो यहाँ पे लगेगी। एक्चुअल में वो जॉब नहीं है, वो ट्रेनिंग पीरियड है, ट्रेनिंग के पैसे हैं यहाँ पे। लेकिन मैंने आपको सारा कुछ समझा दिया है, एजुकेशन qualification और सारा डिटेल, उस तरीके से आप जो है ये चीज़ देख लेंगे।
अब देखिए ये फॉर्म है उनके लिए है जो SC category से बिलोंग करते हैं, ST category से बिलोंग करते हैं, और अगर वो चाह रहे हैं वो उनको जो है अगर वो फॉर्म में फिल करते हैं कि हम जो है रिजर्वेशन कैटेगरी से आते हैं और हम SC या ST category से आते हैं और हमें जो है 5 साल का रिलैक्सेशन चाहिए, तो इसके लिए उनको ये अब उनका जो है कास्ट सर्टिफिकेट का फॉर्म होता है, उन्हें ये फिल करके जो है फिल करके पहले से प्रिंट करा के फिल करके जो है सारे कुछ सिग्नेचर के साथ यहाँ पे जो है इसे अपलोड करना है। तो ये फॉर्मेट जो है आप देख लेना, आपके कैटेगरी के हिसाब से अलग अलग है, उस तरीके से आपको ये फॉर्म हर कैटेगरी का अलग है। ऐसा ना हो कि आप अगर PWBD candidate हैं और आप SC ST का सर्टिफिकेट का फॉर्म भर दें, ऐसा ना करें। यहाँ पे अलग अलग फॉर्म जो है हर तरीके से जो है यहाँ पे दिया हुआ है। OBC वालों के लिए अलग है, सबके लिए जो है अलग है। ये रिलैक्सेशन के लिए फॉर्म अप्लाई होगा बेसिकली, जो आप अपने एप्लीकेशन फॉर्म को जब फिल करेंगे तब आपको ये चीज़ लगानी पड़ेगी। सेम इसी तरीके से PWBD वालों के लिए डिसेबिलिटी सर्टिफिकेट का जो है उन्हें लगाना पड़ेगा। यहाँ पे फोटोग्राफ उनको जो है पेस्ट करनी है, इस तरीके से फॉर्म फिल करना है पूरा, और उनको भी इस तरीके से ये जो है अपलोड करना है। तो इस तरीके से आपको फॉर्मेट दिख रहा है, यही फॉर्मेट रहेगा। आपको अपना वाला सर्टिफिकेट ही प्रिंट आउट करा के उसको फिल करके जो है सबमिट करना है। तो इस तरीके से आप देख रहे हैं, ये मैंने पूरा डिस्कस कर लिया है इस Notification के बारे में। Last एक और देखिए यहाँ पे सर्टिफिकेट है आपका, name and address of the authority issued the certificate, income and asset certificate to be produced by economically weaker section, जो आपके EWS category के अंदर आ रहे हैं आप लोग अगर, और उसमें आपका इनकम के बारे में आपको प्रूफ करना पड़ रहा है यहाँ पे कि 8 लाख से कम वाला जो इशू है आपका पर ईयर का, उसके लिए आपको ये सर्टिफिकेट जो है फिल करके जो है अपलोड करना पड़ेगा। विद यहाँ पे आपका फोटोग्राफ होगा और यहाँ पे signature with seal of office, यहाँ पे जो ऑफिसर होंगे जिससे आपने ये सर्टिफिकेट बनवाया होगा उसका आपको यहाँ पे सिग्नेचर जो है करवा के जो है इसको अपलोड करना होगा। इस तरीके से ये जो है सर्टिफिकेट के अलग अलग फॉर्मेट रहेंगे अलग अलग कैटेगरी के हिसाब से। तो ये पूरा प्रोसीजर रहेगा आपका सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया के अंदर 5000 पोस्ट पर जो इस बार जॉब निकले हैं 2023 के अंदर 20th March को। इस तरीके से आप जो है इसके लिए अप्लाई कर पाएंगे। हालांकि मैं फॉर्म फिलिंग पे एक वीडियो आपके लिए बना दूंगा, अगर आपका जो है रिक्वेस्ट रहेगा तो मैं फॉर्म फिल करके आपको बता दूंगा इसके लिए आपको फिल कैसे करना है, फॉर्म कैसे अप्लाई करेंगे, पूरा प्रोसेस। लेकिन Notification के बारे में यही था, इसमें हमने सब डिस्कस कर लिया है, एज रिलैक्सेशन, eligibility, सारा कुछ जो है हमने इस वीडियो में जो है अभी तक इस पूरी वीडियो में वो सब कुछ जो है वो डिस्कस हो चुका है। मेनली अगर बताऊँ तो इस Notification का जो लिंक है वो मैं डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड करा दूंगा आपको, जिससे कि आप उसको देखकर आसानी से सारा कुछ समझ सकें, उसके बाद इसके लिए अप्लाई करें। लेकिन जल्दी से जल्दी अप्लाई करना, क्योंकि इसके लिए Last टाइम जो है 3 April Last रहेगा, उसके बाद आप इसके लिए अप्लाई नहीं कर सकते। मेन एक और चीज़ यहाँ पे 3 अप्रैल के अंदर यहाँ पे टाइमिंग नहीं लिखा है, तो हो सकता है आप 2 अप्रैल तक ही कर दें तो अच्छा रहेगा, क्योंकि हो सकता है कि ये 12 बजे 11 बजे ही अगर क्लोज हो गई विंडो तो ऐसे में आपसे ये एप्लीकेशन फॉर्म जो है वो छूट ना जाए। तो इस तरीके से आपको जो है पूरा बात जो है ध्यान रखनी होगी। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में एक और नए टॉपिक के साथ, एक और नए अपडेट के साथ। तब तक के लिए आप सभी का धन्यवाद।